हलो बच्चों कैसे हैं आप सब आज हम सेखेंगे आलफा डीके यानि आलफा डिसिंटीग्रेशन किसी भी अन्स्टेबल रेडियो एक्टिव नूकलाई में से यानि आप ऐसे समझ लेजिए जो एलिमेंट जिनका एटोमिक मास नंबर 210 या उससे उपर जाता है तब उसमें से आलफा का डिसिंटीग्रेशन होता है यानि आलफा एलिमेंट जो है आलफा नूकलियस जो है उस रेडियो एक्टिव सेंपल में से बाहार तूट कर निकलता है जिसे हम डीके कहते हैं और इस प्रोसेस को कहेंगे आलफा डीके तो इस आलफा डिसिंटीग्रेशन में यानि के जिसे हम आलफा को हीलिम भी कह सकते हैं हीलिम यानि जिसका अटोमिक नंबर 2 हो और जिसका मास 4 ताइमस तूदा मास अफ हाइड्रोजन हो यानि हम HE24 भी उसे कहते हैं यानि ये बात हमें यहाँ पर याद रखनी है जब भी किसी रेडियो एक्टिव सैंपल में से अलफा का डीके होता है तो वो रेडियो एक्टिव सैंपल जो है जिसे हमPaul parents nucleus भी कहेंगे याद रखे क्या कहेंगे parent nucleus भी कहेंगे वो disintegrate होने के बाद कोई नया nucleus बनता है और इस नया nucleus को हम कहते हैं daughter nucleus क्या कहेंगे daughter nucleus यानि एक parent nucleus एक radioactive sample alpha decay करने के बाद वो कोई नया nucleus बन जाता है और साथ ही उसमें से alpha का decay होता यानि helium element अंदर से निकलता है helium nucleus अंदर से निकलता है और इसके साथ में energy भी release होती है right आईए देखते हैं इस process को detail में alpha decay is a process in which an unstable nucleus transforms itself into a new nucleus by emitting an alpha particle देखिए मैं आपको यही बात कह रहा था कि किसी भी radioactive sample यानि जो unstable sample होगा जिसका atomic mass number greater than or equal to 210 हो right तो क्या होगा ऐसे nucleus जो है वो अपने अंदर से alpha का disintegration दिखाते हैं और जब भी यह disintegration होता है तो parent element जो है parent nucleus जो है convert हो जाता है daughter nucleus में right नया nucleus वो बनाता है since an alpha particle has two protons and two neutrons so after alpha decay the parent nucleus is transformed into a daughter nucleus with a mass number smaller by 4 and atomic number smaller by 2 देखिए इसका मतलब क्या है हम जो alpha particle कह रहे है वो helium है helium है इसका मतलब उसके इंदर दो proton और दो neutron होते हैं हमारे पास let एक element है हमारे पास x clear और यह रहा इसका atomic number z और यह रहा इसका atomic mass number a तो यहाँ पर atomic number और atomic mass number दोनों हैं हमारे पास अब radioactive disintegration हुआ यहाँ पर और उसमें से alpha decay होगा तो alpha decay होने पर क्या हुआ यहाँ पर देखिए alpha decay होने पर helium बाहर निकला मतलब इसे ही हम alpha कह रहे हैं देखिए confuse मत होई है इसे ही हम alpha कहते हैं 2,4 ही 2,4 और साथ में क्या निकलता है तो energy निकलती है यानि q right where q is what this is energy right this energy releases in this process where alpha is decaying from this parent nucleus right और इसे हम क्या कहेंगे इसे parent nucleus कह सकते हैं यह parent nucleus होगा और यहाँ पर जो नया nucleus बनेगा देखिए नया nucleus में क्या होगा अभी हमने पढ़ा यहाँ पर that new nucleus और dotted nucleus with mass number smaller by 4 तो mass number smaller by 4 मतलब a minus 4 हो जाएगा and atomic number smaller by 2 मतलब z minus 2 होगा यह process में होगा ध्यान दीजिए इस तरह कि process में यह चीज होती है यह जब भी helium निकलेगा helium यानि यह हमारे पास क्या है alpha particle है इसे हम alpha particle कहते है तो यह जब भी helium निकलेगा तो आप देख सकते हैं इसका atomic mass number कितना है 4 atomic number कितना है 2 तो mass number 4 है और atomic number 2 है इस वज़े से क्या होगा आप देख सकते हैं जो parent nucleus है उससे जो नया nucleus बना है उस nucleus के अंदर mass number में decrease by 4 हो रहा है और atomic number में decrease by 2 हो रहा है तो यह हमें यहाँ पर याद रहता है ठीक है चलिए इसे हम कहेंगे daughter nucleus देखिए राइट चलिए इसके example हम समझ लेते हैं यहाँ पर एक example हम लेते हैं देखिए यहाँ पर सपोर्स हम लेते हैं यूरेनियम यूरेनियम 92 238 अब इस यूरेनियम का disintegration alpha dk में देखना है यहाँ पर तो क्या होगा इस यूरेनियम में यूरेनियम जो है नया element जो बनाएगा वो होगा thorium क्या होगा thorium और वहाँ पर क्या होगा देखिए यहाँ पर according to this standard equation हम यहाँ पर क्या करेंगे z minus 2 है यहाँ 92 minus 2 यहाँ 90 clear mass number में decrease by 4 है मतलब 234 हो जाएगा thorium मिलेगा plus क्या होगा yes alpha particle dk हुआ clear plus energy release होई clear तो इस तरह से हम यह एक formula यहाँ पर reaction यहाँ पर देख सकते हैं clear disintegration यहाँ पर देख सकते हैं दूसरा disintegration अगर मैं देखना हो यहाँ पर तो देखिए इसे हम polonium ले रहे हैं जैसे polonium ले रहे हैं तो polonium में it is 84 208 right 208 84 इसका mass number है और 208 इसका sorry mass number यह 208 mass number है 84 इसका atomic number है right अब देखिए यह क्या होगा यह बनेगा lead देखिए क्या बनेगा lead बनेगा यहाँ पर decrease by 2 यानि 82 हो जाएगा and decrease by 4 तो 204 हो जाएगा इस process के अंदर भी क्या हुआ alpha का decay हुआ है देख सकते हैं आप यहाँ पर clear तो यह हुए symbols आप alpha decay clear आप देख सकते हैं यह बात हमें यहाँ पर याद रखनी है that a daughter nucleus with a mass number smaller by 4 and atomic number smaller by 2 wherever इसमें confused नहीं होना है clear चलिए यह एक बात हो गई अब अगर हम बात करें speed of this alpha particle right तो क्या होगा चलिए जगे बना लेते हैं उसके लिए speed of alpha particle हम यहाँ पर देखते हैं चलिए अब आप देखेंगे speed of speed of alpha particle to speed of alpha particle हम देखेंगे हमारे पास जो equation है standard equation है उसके साब से क्या होता है standard equation alpha decay में it is suppose some sample is x with atomic number z and a mass number a then after decay of alpha right this is what alpha particle what happened new daughter nucleus form which is z minus 2 and here a minus 4 clear क्या होगा a minus 4 होगा clear plus क्या होगा energy release होगे तो standard form हमें देखना है clear अब देखें यहाँ पर क्या हो रहा है इस reaction इस chain process से पहले हम यहाँ पर देखेंगे यह जो हमारे पास radioactive sample है यह rest mass में मतलब इसका इसकी rest velocity जो है rest mass जो है sorry इसकी velocity जो है वो zero है clear यानि हम यहाँ पर क्या कह रहे है that initially लेक लेते हैं से initially radioactive sample that is xza is at rest right so its velocity is zero right इसकी velocity हम क्या ले रहे हैं ले यानि vx जो है वो हमारे पास कितना है जीरो है ठीक है चलिए यह हमें पता चल गया clear and हम दूसरी lighting करने हैं देखें यहाँ पर इस term को हम लेंगे यह जो daughter element है उसकी velocity हम लेंगे तो V and Vy and Vy and V alpha alpha are the velocities of daughter nucleus and alpha particle and alpha particle clear okay तो यहाँ पर यह बाद हम यहाँ पर पता चल रही है चलिए यह बाद यहाँ पर पता चल गए अब देखें यहाँ पर अगर हम लिखें एक बात भ्यान दीचिए यहाँ पर एक बात हम लिखेंगे यूज करेंगे law of conservation of momentum का देखें तो यहाँ पर हम लिखेंगे using using law of conservation of momentum लिखेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे इसकी जो velocity है वो हमारे पास क्या है जेरो है बिकास दिस पाटिकल इसकी जो है यहाँ पर वेलोसिटी जो है सिव यह दो की हमारे पास है यानि हम सीदे से यहाँ पर क्या लिख सकते हैं देखें ध्यान से using law of conservation of momentum लिखेंगे लिखेंगे जो मैंने कैसे लिखा है यहाँ पर हमारे पास जो mv होता है यानि के momentum P is equal to mv लिखते हैं तो momentum law of conservation momentum का इस्तेमाल किया है minus sign को आप यहाँ पर ignore कर दीजिए तो minus sign को हमने ignore किया हुआ है तो यहाँ पर आप देख सकते before reaction जो है momentum जो होगा वो कितना होगा 0 होगा after reaction का momentum यहाँ पर यह दुनों का addition आएगा जो equal to 0 होगा यानि यहाँ पर minus sign होना चाहिए पर हमने minus sign को neglect किया है तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते है myvy is equal to m alpha v alpha लिख सकते है clear? so let it be और यहाँ फिर हम यहाँ पर subject बिना लेते हैं हमें find करना है velocity of alpha particle तो पहले हम vy की यहाँ पर subject बना लेते हैं तो it is m alpha v alpha by m y right let it be equation 1 यह equation 1 होगा हमारे लिए ठीक है? चलिए अब यहाँ पर देखिए Q energy releases releases from the parent nucleus parent nucleus right which is which is which is sum of kinetic energy of daughter nucleus daughter nucleus and alpha particle and and alpha particle होगा that is अब हम इसे क्या लेक्षे सकते हैं देखे धान से that is we can write this form as that is half of m y v y square right this is the kinetic energy of daughter nucleus right plus half of m alpha v alpha square this is the kinetic energy of alpha particle right which is equal to क्या होगा क्यू होगा clear ऐसे हम लेख सकते हैं इसे clear अब आप यहाँ पर देखिए v y की value यहाँ पर अगर हम substitute कर दें तो this will be half of m y v y की value substitute करेंगे तो it will be m alpha square v alpha square whole by m y square plus half of m alpha v alpha square is equal to q clear चलिया अब देखिए यहाँ पर जगे बना लेते हैं इसके यहाँ पर जगे बना लेते हैं हम चलिया अब आप देखिएंगे क्या हो रहा है यहाँ पर इस टम में m y 1 m y के साथ cancel हो जाएगा तो यह equation कुछ हमें इस तरह से दिखाए देगा half of m alpha square v y m alpha square v alpha square by m y right okay plus half of here it is m alpha v alpha square is equal to q अब आप देखिएंगे यहाँ पर इसे LCM हम ले ले तो क्या होगा it will be half of m alpha square v alpha square right v alpha square plus half of m alpha v alpha square here m y here m y is equal to q m y आजाएगा LCM करने के बाद clear चलिए यह हमें समझ में है अब देखिए इसको थोड़ा rearrange कर रहे हैं यहाँ पर therefore क्या होगा यहाँ से common term हम निकाल रहे हैं तो it is half right क्या निकल रहे है दूसरा common m alpha and v alpha square यह common निकल रहे है तो bracket में बच क्या रहे है देखिए अगर इन दोनों term से मैंने यह common निकाल रहे है तो bracket में बच क्या रहे है it is m alpha plus m y यह term बच रहे है clear is equal to q m y is equal to क्या हुआ q m y clear चलिए अब आप यहाँ पर देखेंगे ध्यान से यह जो term है यह जो term हम यहाँ पर दिखाई दे रहे है यह है kinetic energy right kinetic energy of alpha particle तो यहाँ पर हम सीधे आप देख सकते है half of m alpha v alpha square है तो यह kinetic energy हो गई ना हमारे लिए तो यहाँ मैं सीधे लिख रहा हूँ k alpha right kinetic energy of alpha particle is equal to इस term को यहाँ पर denominator मिले रहा हूँ तो इस q m y by क्या होगा it is m alpha plus m y यह form हो जाएगा clear देखें ध्यान से यह form हो जाएगा is equal to k alpha जो है वो हमारे लिए क्या है it is half of m alpha v alpha square right यह हमारे लिए सबसे standard form है clear सबसे standard form है clear चले अब यहाँ आपर ध्यान दीजिए यहाँ ध्यान दीजिए एक बात आपको बहुत अच्छी तरह से पता है कि parent जब डिसिंटीग्रेट करेगा अलफा पार्टिकल को तो डॉटर नूकलिएस के अंदर अटोमिक नंबर जो है वो डिक्रीज़ बाई 2 होता है और मास नंबर जो है वो डिक्रीज़ बाई 4 होता है अगर मास नंबर डिक्रीज़ बाई 4 होगा यानि हम यहाँ पर लेख सकते हैं m y is decreases by 4 तो यहाँ पर which is a minus 4 हम लेख सकते है clear also हमें एक बात पता है यह इससे अगर हम मास के फॉर्म में लेखें तो a minus 4 amu अटोमिक मास यूनिट होता है clear also आप देखेंगे अगर हम मास ओफ आल्फा लिख रहे हैं तो मास ओफ आल्फा कितना आएगा 4 amu आएगा कितना आएगा 4 amu अब अगर इन वैल्यू को हम यहाँ पर substitute करके लिखेंगे तो देखें कैसे लिखेंगे पहला एक फॉर्म हम यहाँ पर रिप्रेजन करते हैं के अल्फा के लिए तो के अल्फा इस एक्वेल टू क्या होगा के अल्फा इस एक्वेल टू इट इस क्यू a-4 देखें मैं m y की जगे पर value m y की रखना हो यहाँ पर whole by क्या हो रहा है m अल्फा m अल्फा कितना है 4 plus m y is a-4 क्या हो रहा है cancel which is q a-4 whole by a this is equal to k अल्फा आया देखें यहाँ पर क्या आया this is equal to k अल्फा clear एक बात यहाँ पर देखें also ध्यान दीजिए k अल्फा कॉम क्या लिख सकते है half of m अल्फा v अल्फा स्क्वार लिख सकते है which is equal to क्या बच रहा है आपर q a-4 by a यह फॉर्म आ रहा है ना तो देखें इसको rearrange करें तो velocity of अल्फा हमें speed of अल्फा पार्टिकल फाइं करना था तो v अल्फा square is equal to it is 2 q a-4 a-4 by a हो जाएगा clear अब क्योंकि यहाँ पर square है तो यह term जो है square root में चली जाएगी clear यह हमारे लिए one of the most important formula रहेगा which is the velocity of अल्फा पार्टिकल clear और यहाँ पर इस form को आँ ऐसे भी लिख सकते हैं clear दूसरा form जो आप लिख सकते हैं वो सीधे comparison में आप ऐसे लिख सकते हैं देखे ध्यान देजिए k alpha is equal to half of m alpha v alpha square तो यहाँ पर आप इसे v alpha square को subject बना लीजिए तो इस 2 times of k alpha by m alpha यह हुआ यानि v alpha is equal to root of 2 k alpha by m alpha यह भी अमारे लिए one of the most important formula हुआ here so this is what alpha dk thank you